Hello friends, welcome to our channel learn stock charts to earn. दोस्तों, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को विजिट नहीं किया तो चैनल पर आइए, यहाँ पे प्लेलिस्ट पे क्लिक कीजिए। प्लेलिस्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैंने कैटेगरी वाइज वीडियोस अपलोड करके रखे हैं। प्लेलिस्ट का नाम देखकर भी आपको पता लग जाएगा कि वो रिस्पेक्टिव प्लेलिस्ट में किस तरह के वीडियोस है। तो आपके इंटरेस्ट के हिसाब से आप ये वीडियोस देख लीजिए। और अगर आपको चैनल पे कुछ भी मीनिंगफुल लगता है और अगर आपको लगता है कि चैनल पे जो भी हमने इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है उससे आपके नॉलेज में गेन हो रहा है, तो ये आप मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। और अगर SUBSCRIBE करते तो रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए। दोस्तों, अगर आपको stock market related books में इंटरेस्ट है तो अमेजोन पर आकर ये मेरा नाम डाल दीजिए और सर्च पे क्लिक करने के बाद अब तक जितने भी मैंने बुक्स पब्लिश किए हैं आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पे भी हमने बेसिक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने की कोशिश की है। उसके ही साथ जो अलग अलग ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज रहते हैं, जैसे कि इंट्राडे ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज, फिर शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज, फिर स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज, फिर मल्टीबैगर स्ट्रेटेजीज, तो हर अलग तरह के स्ट्रेटेजीज के ऊपर, चार्ट पैटर्न्स के ऊपर और टेक्निकल इंडिकेटर्स के ऊपर हमने बुक पब्लिश करने की कोशिश की है। हिंदी में भी एक बुक पब्लिश किया है दोस्तों, जो बेसिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है stock market and technical analysis के बारे में। तो यहाँ पे आइए दोस्तों, और जो भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है उससे भी आप फ़ायदा लेने की कोशिश कीजिए दोस्तों। लेकिन जो भी हमने इन्फॉर्मेशन या रिस्पेक्टिव बुक्स में प्रोवाइड की है उसे आप एजुकेशनल पर्पज़ ही कंसिडर कीजिएगा।
तो चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो का हमारा टाइटल है trade safe by defining max loss per trade, यानी कि मैक्स लॉस डिफाइन करके सेफ ट्रेड कैसे करें। यानी कि आज की वीडियो में हम जो भी डिस्कस करने वाले हैं वो रिलेटेड टू money management है। यानी कि जनरली हम क्या करते हैं, जब भी हम बिगिनर लेवल के ट्रेडर्स रहते हैं तो हम ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी के बारे में डिस्कस करते रहते हैं, बहुत सारे स्ट्रेटेजीज के बारे में डिस्कस करते हैं और फिर जाकर हम उसको बैक टेस्ट करते हैं। अगर कोई स्ट्रेटेजी हमें अच्छी लगती है तो फाइनली हम वो पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी को लेते हैं और उसके साथ ट्रेडिंग करने लगते हैं। वो स्ट्रेटेजी कभी कभी हमें प्रॉफिट देगी, कभी कभी लॉस भी देगी। लेकिन जब भी हम ट्रेडिंग करते करते जब भी हमारा एंड ऑफ the month आएगा और वहाँ पे जब भी हम हमारा पोर्टफोलियो देखेंगे या तो हमारा कैपिटल गेन देखेंगे, यानी कि हमारी प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट देखेंगे, तो हमें वहाँ पे समझ में आएगा कि हम लॉस में है या तो कम प्रॉफिट में है, राइट। यानी कि अच्छी स्ट्रेटजी के साथ ट्रेड करते हुए भी हम एक तो लॉस में रहेंगे या तो हम कम प्रॉफिट में रहेंगे, क्योंकि हमने money management के कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से अप्लाई नहीं किया होता है जब भी हम ट्रेड करते हैं। तो वैसे तो money management जब भी हम डिस्कस करते हैं तो बहुत सारे कॉन्सेप्ट आ जाते हैं, लेकिन ये पर्टिकुलर वीडियो में हम ये जो कॉन्सेप्ट है हमारा कि हर ट्रेड करते समय हम हमारा मैक्स लॉस डिफाइन करके अगर ट्रेड करेंगे तो किस तरह से हम अच्छा खासा हमारा ट्रेड सेटअप बना सकते हैं। लॉस भी होगा तो वो डिफाइन होगा और अगर प्रॉफिट होता है तो हम मैक्सिमम प्रॉफिट गेन कर सकते हैं। तो एक सिंपल सी एक्सेल फाइल हम ओपन करेंगे और एक एग्जाम्पल के जरिए हम समझ लेने की कोशिश करेंगे कि max loss per trade define करने से हमारे जो लॉसेस रहते हैं वो किस तरह से कम हो सकते हैं और जो भी हमें प्रॉफिट मिलता है वो किस तरह से बढ़ सकता है। अगर हमारी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी अच्छी तरह से वर्कआउट होगी, मान लीजिए 50-60% की भी रहेगी, तो भी हम money management के साथ किस तरह से अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं ये देखेंगे। मान लीजिए अगर आपको एक्सपीरियंस के साथ आपकी स्ट्रेटेजी और भी इम्प्रूव हो जाएगी और वो मान लीजिए कि 70-80% तक की एक्यूरेसी आपको दे देगी और उसमें आप अगर money management कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे तो डेफिनेटली आप बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट फिर कमा सकते हैं। लेकिन जो बेस रहता है मनी मैनेजमेंट अप्लाई करने का, वो कोई मैक्सिमम जो बिगिनर लेवल के ट्रेडर्स रहते हैं वो मनी मैनेजमेंट के कॉन्सेप्ट को इग्नोर कर देते हैं, अवॉइड करते हैं, खाली ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी के बारे में ही देख लेते हैं और बाद में फिर उनको लॉसेस होने के बाद समझ में आता है कि मनी मैनेजमेंट कॉन्सेप्ट भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। तो दोस्तों अगर आपको इस तरह के प्रॉब्लम आते होंगे तो यहाँ पे मैं एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट बताऊंगा। अगर आप ये कॉन्सेप्ट अपने ट्रेडिंग में अप्लाई करना शुरू करेंगे तो डेफिनेटली आपके लॉसेस कम होते जाएंगे और अगर आपकी स्ट्रेटेजी इंप्रूव हो जाएगी, आप इसके साथ डिसिप्लिन पेशेंस के साथ ट्रेडिंग करेंगे तो डेफिनेटली आपका प्रॉफिट भी बढ़ता जाएगा, राइट। तो अभी एक एग्जाम्पल के साथ देखेंगे। उससे पहले कहना चाहूँगा कि अगर आपको related to stock market knowledge चाहिए तो ये वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन के बाजू में ज्वाइन बटन मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप ज्वाइन करेंगे तो हम हमारे चैनल की कम्युनिटी पोस्ट पे रेगुलर बेसिस पे एक्सक्लूसिव perks डालते रहते हैं। किस तरह से आपको बेनिफिट मिलेगा, अगर आप ज्वाइन बटन पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे एक शॉर्ट वीडियो ओपन हो जाएगा। वो वीडियो देखने के बाद आपको हमारे जो प्लान्स है उसके बारे में पता लग जाएगा। बहुत ही चीप प्राइस में हमने अच्छे खासी यानी कि इन्फॉर्मेशन और नॉलेज शेयर करने की कोशिश की है। तो आप आपके हिसाब से जो प्लान आपको अच्छा लगता है उसके हिसाब से आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं और डेफिनेटली आपके नॉलेज में गेन कर सकते हैं। तो चलिए अभी मैं डायरेक्टली यहाँ पे एक्सेल शीट ओपन करता हूँ और उसके ज़रिए हम एक सिंपल सा एग्जाम्पल देखेंगे और आपको समझ में आएगा कि मैक्स लॉस क्यों डिफाइन करना चाहिए। तो दोस्तों हमने यहाँ पे एक एक्सेल शीट ओपन की है। अभी ये सिंपल से एक्सेल शीट के ज़रिए हम देखने की कोशिश करेंगे कि अगर हम रैंडमली ट्रेड करते हैं तो सिनेरियो किस तरह के बन सकते हैं और अगर हम मैक्स लॉस को डिफाइन करके ट्रेड करेंगे तो सिनेरियो किस तरह से बन सकते हैं। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पे पहले कंसिडर कर लेता हूँ रैंडम ट्रेडिंग।
राइट। तो हम पहले रैंडम ट्रेडिंग करके किस तरह से सिनेरियो बन सकता है वो देखेंगे, उसमें किस तरह से प्रॉफिट लॉसेस आ सकते हैं वो देखेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे फिर अगला एग्जांपल देखेंगे, उसमें हम हमारी मैक्स लॉस जो अमाउंट है वो पहले हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे और डिफाइन करने के बाद उसके साथ हम ट्रेड करेंगे। अभी समझ लेने के लिए मैं खाली यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पर खाली 6 ट्रेड का हम यहाँ पे कंसिडरेशन कर लेते हैं। मान लीजिए कि हम 6 ट्रेड लेते हैं। अभी दोस्तों कैसे रहता है कि हम बिगिनर लेवल के ट्रेडर रहेंगे या तो बाद में हम आगे जाकर हमें अच्छा खासा एक्सपीरियंस भी मिलेगा तो भी अच्छी खासी स्ट्रेटेजी भी रहेगी, तो भी हमें यानी कि 100% एक्यूरेसी के साथ हम तो ट्रेड नहीं करने वाले, हमारे स्टॉप लॉस भी हिट होने वाले हैं और हमारे टारगेट भी हिट होने वाले हैं। लेकिन हमें इस तरह से हमारा सेटअप बनाना चाहिए कि जब भी हमारे स्टॉप लॉसेस हिट होते हैं तो हमें लॉसेस बहुत ही कम होने चाहिए और हमारे टारगेट जब भी हिट होते हैं तो हमारे टारगेट ज़्यादा होने चाहिए। तो इस तरह से हमें करना चाहिए। अभी पहली दफ़ा मान लीजिए कि हम वो नहीं करते, हम डायरेक्टली रैंडमली ट्रेड लेते हैं। तो मान लीजिए हमें कोई स्टॉक में अच्छी खासी प्राइस एक्शन नज़र आ गई और हमने उसमें ट्रेड ले लिया। कंसिडर करें हमें उसमें 200 प्रॉफिट नज़र आया, हमने प्रॉफिट को बुक किया। हमने दूसरा एक ट्रेड लिया, उसमें मान लीजिए ट्रेड लेने के बाद हमें लॉस आना शुरू हो गया। लॉस आने के बाद कैसे होता है दोस्तों कि जनरली लॉस पहले 100 रुपये दिखता है, फिर 200 रुपये दिखता है। तो हमें वो सिचुएशन में लगता है कि वो लॉस बाद में जाकर कवर होगा और फिर वो प्रॉफिट में कन्वर्ट होगा और फिर प्रॉफिट में ही हम उसे बुक करेंगे। हम ये समझ नहीं पाते कि वो लॉस में है, मे भी हमारा स्टॉप लॉस भी हिट हुआ होता है, लेकिन फिर भी हम उसे होल्ड करते हैं। तो स्टॉप लॉस हिट होने के बाद भी अगर हम होल्ड करेंगे तो एक बहुत बड़ी गलती हो जाती है। अगर आपने स्टॉप लॉस सही जगह पे लगाया होगा और स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा और फिर भी आप उसे होल्ड कर रहे हैं तो आप आपके लॉसेस को बढ़ा रहे हैं। तो ये सिचुएशन आती है। तो 200 रुपये का लॉस फिर 300 दिखने लगता है, 400 दिखने लगता है और फाइनली जब भी 500 दिखता है तो आप फ्रस्ट्रेशन में आके वहाँ पे वो पोजीशन क्लियर कर देते हैं। इस तरह से ही आप रैंडमली ट्रेड लेते जाएंगे। कभी आपको 300 रुपये का लॉस होगा, कभी 100 रुपये का प्रॉफिट होगा, कभी मान लीजिए 400 रुपये का प्रॉफिट होगा। तो इस तरह के रैंडम सिचुएशंस बनते रहते हैं। हम इसको कुल मिलाकर ऐड करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि आपको यहाँ पे 100 रुपये का लॉस ही हुआ है। अभी ये जो ये सिक्स्थ एक हमने कंसिडर नहीं किया, सिक्स्थ का हम कंसिडर कर लेते कि फिर से हमें लॉस हुआ एक 100 रुपये का, राइट। तो 200 रुपये का हमें यहाँ पे लॉस हो गया, राइट। टोटल 6 ट्रेड है। सिक्स ट्रेड में पहला 200 रुपये का प्रॉफिट हुआ, फिर 500 रुपये का लॉस, 300 रुपये का लॉस, फिर 100 रुपये का प्रॉफिट। अब ये 400 रुपये का जो प्रॉफिट है, अगर आप उतना होल्ड करेंगे तो ही आप 400 रुपये तक जा पाएंगे। अगर कोई सोचेगा कि 200 रुपये मिल रहा है, चलो यहाँ से एग्जिट होते हैं हम, तो 200 रुपये बुक करके आप बाहर आएंगे, तो वो भी हमें देखना पड़ता है। तो हम यहाँ पे 200 कंसिडर करके सिचुएशन लेंगे तो यहाँ पे 400 रुपये का लॉस हमें दिख रहा है। अभी इसके ही अदर सिचुएशन को हम यहाँ पे ले लेते हैं जिसमें हम थोड़ा मैक्स लॉस अमाउंट को कंसिडर कर लेते हैं और यहाँ पे भी हम 6 ट्रेड का एग्जाम्पल लेते हैं। अभी मान लीजिए हमने मैक्स लॉस अमाउंट कंसिडर की है 200 रुपीज़ की, यानी कि कोई भी स्टॉक में अगर हमें मैक्स लॉस 200 का दिखेगा तो हम वहाँ से एग्जिट नहीं, यानी कि एग्जिट करेंगे, स्टॉप लॉस बुक करके वहाँ से बाहर आएंगे। तो इस तरह की सिचुएशन में क्या होगा, मान लीजिए पहला ट्रेड गलत हुआ, दूसरा ट्रेड गलत हुआ, लॉसेस कितने हो रहे हैं, मैक्स लॉसेस हमारे 200 ही हो रहे हैं, राइट, उससे ज़्यादा हमारा लॉस नहीं हो रहा है। फिर प्रॉफिट आ गया 200 का, फिर प्रॉफिट आ गया 300 का। कभी कभी जब भी आप मैक्स लॉस डिफाइन करते हैं ना, जब भी आप रिस्क रिवॉर्ड के साथ ट्रेड करते हैं ना, कभी कभी क्या होता है कि हम अच्छी तरह से समझ पाते हैं मार्केट को और हम अच्छी तरह से ट्रेल भी करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि ये जो प्रोसेस रहती है ये बिगिनर लेवल की प्रोसेस रहती है। ये जब भी आप ये प्रोसेस के साथ करेंगे तो आपको थोड़ा एक्सपीरियंस भी आता है और समझ में लगता है कि कहाँ पे समझ यानी कि समझ में आता है कि कहाँ पे हमें ट्रेल करना चाहिए और कहाँ पे हमें प्रॉफिट बुक करना चाहिए। तो इस तरह के सिचुएशन में मैक्स लॉस तो हमारा 200 रुपीज़ ही हो रहा है, लेकिन जो प्रॉफिट हो रहा है हमारा कभी कभी अच्छी तरह से बढ़ भी रहा है। तो कुल मिलाकर इसको हम एडिशन करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि ये प्रॉफिट में है, राइट। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि अभी मान लीजिए कि हमने यहाँ पे रैंडम ट्रेडिंग किया और हमने यहाँ पे मैक्स लॉस को डिफाइन करके ट्रेडिंग किया, तो यहाँ पे बेनिफिट क्या हो गया कि हमारी लॉस का जो पोर्टफोलियो था ये यहाँ पे प्रॉफिट में कन्वर्ट हो गया, राइट। अभी हम 50-50 एक्यूरेसी के साथ कर लेते हैं। यहाँ पे हम मैक्स लॉस को कंसिडर करते हैं, हाँ यहाँ पे हम नहीं करते। तो यहाँ पे कंसिडर हम करेंगे, यहाँ पे एक और एक एग्जांपल के जरिए मैं बताता हूँ। यहाँ पे कंसिडर कर लीजिए कि आपने 3 स्टॉक में प्रॉफिट लिया और 3 स्टॉक में आपका लॉस गया, लेकिन लॉस को आपने डिफाइन नहीं किया था, तो रैंडमली कभी 300 रुपये का लॉस होएगा, कभी कभी 500 का होगा, कभी 100 का होगा, और प्रॉफिट आपको 200 का होगा, कभी 300 का होगा, कभी 100 का होगा, राइट। इस तरह की सिचुएशन आएगी और आप लॉस में चले जाएंगे। अभी यहाँ पे वही सिचुएशन को हम कंसिडर कर लेते हैं कि 50-50%, 50 यानी कि 3 स्टॉक हम प्रॉफिट में है, 3 स्टॉक लॉस में है, तो कंसिडर कर लेते हैं कि 3 स्टॉक में हम इस तरह से लॉस में बाहर आ गए। यहाँ पे हमने मैक्स लॉस डिफाइन किया था तो हमने मैक्स लॉस के साथ बाहर आ गए हम यहाँ पे। अब यहाँ पे कंसिडर कर लेते हैं एक में 200 रुपये प्रॉफिट आया, दूसरे में भी 200 आया, लेकिन तीसरा हमने अच्छी तरह से राइट किया और उसमें हमें 400 रुपये प्रॉफिट आ गया। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि 50-50% एक्यूरेसी के साथ भी आप अच्छे खासे प्रॉफिट में है, क्योंकि यहाँ पे आपने मैक्स लॉस डिफाइन किया था, उसको -200 के ऊपर बढ़ने ही नहीं दिया था और प्रॉफिट को आपने बढ़ने दिया था। और यहाँ पे आपने क्या किया, इससे उल्टा किया, प्रॉफिट को आपने जल्दी काट लिया और लॉस को आपने बढ़ाने दिया, तो इसकी वजह से आपका पोर्टफोलियो लॉस में चला गया और यहाँ पे आपका पोर्टफोलियो प्रॉफिट में चला गया। तो इस तरह से रहता है दोस्तों कि जब भी हम मैक्स लॉस अमाउंट डिफाइन करते हैं और उसके साथ ट्रेड करते हैं तो हम 50-50% की भी एक्यूरेसी रहेगी और मोर देन 1 यानी कि मोर देन 1:2 हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो रहेगा, तो डेफिनेटली हम अच्छे खासे प्रॉफिट में रह सकते हैं। एक्सपीरियंस के साथ आपकी स्ट्रेटेजी इंप्रूव होगी, आपका रिस्क रिवॉर्ड इंप्रूव होगा, आपकी ट्रेलिंग इंप्रूव होगी। यहाँ पे हमने ट्रेलिंग का देखा नहीं, हमने खाली लॉस और प्रॉफिट का देखा है। ट्रेलिंग करते जाएंगे ना तो ट्रेलिंग में क्या होगा कि ये लॉस जो -200 का आपने डिफाइन किया है वो आगे जाकर कम होते जाएगा। जैसे जैसे हम ऊपर ऊपर ट्रेल करते जाएंगे फिर -100 होगा, फिर -50 होगा, तो इस तरह से वो कम भी होता जाएगा, तो यहाँ पे प्रॉफिट भी बढ़ता जाएगा। तो ट्रेलिंग का भी करने के बाद लॉस के अमाउंट भी कम होते जाएगी। तो इस तरह से मैक्स लॉस को डिफाइन करके आप ट्रेडिंग करेंगे तो डेफिनेटली आप अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। अगर बिगिनर लेवल के लोग हैं या तो आपको एक्सपीरियंस भी होगा लेकिन आप इस तरह से करते नहीं होंगे, तो डेफिनेटली आप इस तरह से करिएगा, आपको आगे जाकर प्रॉफिट होगा। तो ये एक सिंपल सा पार्ट है मनी मैनेजमेंट का जो मैंने आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश की। इसके साथ बहुत सारे अलग अलग तरीके रहते हैं, पार्ट्स रहते हैं, वो भी हम आगे जाकर डिस्कस करेंगे। दोस्तों हमने क्वांटिटी मैनेजमेंट के ऊपर एक ऑलरेडी वीडियो बनाया है। अभी मैक्स लॉस डिफाइन करने के लिए यानी हर एक स्टॉक में -200 का मैक्स लॉस होने के लिए हमें कितनी क्वांटिटी लेनी चाहिए ये भी हमें डिफाइन करना पड़ता है। तो वो किस तरह से डिफाइन करे, किस तरह से कैलकुलेट करे, तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी हमारे चैनल पे एक वीडियो बनाया है जिसमें हमने उसका टाइटल दिया है कि क्वांटिटी डिफाइन करने के लिए किस तरह से हमें एक्सेल यानी कि एक एक्सेल शीट बनानी चाहिए और उसका यूज़ करके हम किस तरह से क्वांटिटी डिफाइन करके ट्रेडिंग कर सकते हैं, यानी कि उतने क्वांटिटी के पोजीशन बना सकते हैं। तो वो किस तरह से करना है उसके ऊपर एक वीडियो बनाया है। अब ये वीडियो के एंड में आपको वो वीडियो की लिंक आएगी, थंबनेल आएगा और उसी के साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं वो पर्टिकुलर वीडियो की लिंक देता हूँ। यहाँ वो पर्टिकुलर वीडियो से आप देख सकते हैं कि किस तरह से आप क्वांटिटी डिफाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे लगता है रिस्पेक्टिव वीडियो में हमने जो भी डिस्कस किया इससे आपको ज़रूर फायदा हुआ होगा। दोस्तों एज ए Disclaimer, इस चैनल पे हम जो भी डिस्कस करते रहते हैं वो पूरी तरह से एजुकेशनल पर्पज़ है, तो आप इसे एजुकेशनल पर्पज़ ही ले लीजिएगा, इसको देखकर आप प्लीज़ ट्रेड मत कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, thank you.